नमस्कार दोस्तों, मेरी गाड़ी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो साथियों, आज हम आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से यह जानकारी शेयर करने वाले हैं कि मारुति सुजुकी सुपर कैरी का सीएनजी प्लस पेट्रोल में जो वेरिएंट आपको मार्केट में देखने को मिलता है, उस वेरिएंट को लेके आप किस प्रकार डीजल वाली गाड़ी से किस प्रकार ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। तो साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आप यह जान जाएंगे कि आप यदि मारुति सुजुकी की super Carry CNG plus petrol वाली यदि गाड़ी लेते हैं तो आप यकीनन विश्वास कीजिएगा, आपको डीजल वाली जो ट्रांसपोर्ट की जो गाड़ी आती है, जिसको हम छोटा हाथी कहते हैं, इस गाड़ी की बजाय आपको मारुति सुजुकी की सुपर कैरी सीएनजी मॉडल लेने पर आपको लगभग एक साल में एक लाख रुपए की यहाँ पे बचत आपको बड़ी आसानी से हो जाती है।
यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा सबसे पहले आपको मिल सके। तो इससे पहले साथियों, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से यह जानकारी दे देना चाहते हैं कि इस गाड़ी के अंदर आपको क्या नए फीचर मिलने वाले हैं और इसका जो मार्केट प्राइस है वो क्या है। उसके बाद हम यह प्रूव करने वाले हैं कि आप इस गाड़ी को लेके किस प्रकार एक लाख रुपए एक साल में बचा सकते हैं। इसका जो गाड़ी का जो प्राइस है वो पाँच लाख तिरासी हज़ार रुपये आपको यहाँ पे मिल जाता है। यदि हम इसके इंश्योरेंस की बात करें तो आपको सत्ताईस हज़ार रुपये इसके इंश्योरेंस के भी देने पड़ते हैं। यदि आपके पास कोई भी पुराना छोटा हाथी है और उसके कंप्लीट पेपर यदि है तो आप उस पुरानी गाड़ी को दे के भी यह गाड़ी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको पैंतालीस हज़ार रुपये की भारी छूट भी मिल रही है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, उस लिंक के माध्यम से आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं और आप पैंतालीस हज़ार रुपये की छूट का फ़ायदा उठा सकते हैं। यदि हम Maruti Suzuki super Carry CNG जो गाड़ी आपको यहाँ पे मिलती है, यदि हम इसके एवरेज की बात करें तो आपको यह गाड़ी 23 किलोमीटर पर लीटर की एवरेज के साथ आपको यह गाड़ी मिल जाती है। इस गाड़ी के अंदर आपको 5 लीटर पेट्रोल का टैंक मिलता है और 35-35 लीटर के दो सिलेंडर सीएनजी टैंक भी यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। यदि हम इस गाड़ी की गारंटी की बात करें तो बहत्तर हज़ार किलोमीटर चलाने तक आपको यहाँ पे फुल गारंटी कंपनी के द्वारा ये आपको यहाँ पे मिल जाती है। चार सिलेंडर के अंदर यह गाड़ी आपको मिलती है और ग्यारह सौ छियानवे सीसी का इंजन इस गाड़ी का बनाया हुआ है। चौंसठ एचपी के अंदर दमदार इंजन के साथ आपको सीएनजी प्लस पेट्रोल का यह वेरिएंट आपको मिल जाता है। यदि हम इसके बॉडी के साइज़ की बात करें तो 7.2 फीट लंबा इसका गाड़ी का आपको बॉडी का साइज़ मिल जाता है और 5 फीट इसकी चौड़ाई भी मिल जाती है और डेढ़ फीट हाइट के साथ आपको इसकी बॉडी का साइज़ मिल जाता है। यदि आप चाहते हैं कि यह गाड़ी हम लोन के ऊपर लेना चाहते हैं तो आप उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये देकर भी इस गाड़ी को लोन पर ले सकते हैं। लोन पर लेने के लिए आपको क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है और आप इस गाड़ी को किस प्रकार लोन के ऊपर ले सकते हैं, इसकी अधिक जानकारी के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाता है। उस लिंक पे क्लिक करके आप इस वीडियो के पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो साथियों, यदि आप लोन पे यह गाड़ी लेना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारी उस वीडियो को भी ज़रूर देखें।
अब हम यहाँ पे प्रूव करने वाले हैं कि आप एक लाख रुपए की एक साल में किस प्रकार आप सेविंग यहाँ से कर सकते हैं। देखिए साथियों, जैसे कि आपको इस चार्ट में दिखाया गया है, मान लेते हैं कि आपकी डीजल और सीएनजी की जो गाड़ी है वो सेम किलोमीटर चलती है और आपको सेम काम भी मिलता रहता है, और आप दोनों के द्वारा किस प्रकार इनमें डिफरेंस आप कैलकुलेट कर सकते हैं। मान लेते हैं कि आपकी जो गाड़ी है डेली किलोमीटर चलती है 100, डीजल वाली गाड़ी भी 100 किलोमीटर चलती है और सीएनजी वाली गाड़ी भी 100 किलोमीटर चलती है, और आपको एक महीने में 25 दिन काम मिलता है। तो इस प्रकार डीजल वाली गाड़ी भी 2500 किलोमीटर की दूरी तय करती है और सीएनजी वाली गाड़ी भी 2500 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि हम डीजल वाली गाड़ी की माइलेज की बात करें तो 16 किलोमीटर से ज़्यादा आपको डीजल वाली गाड़ी की माइलेज नहीं मिलती। यदि हम इनके खपत की बात करें तो 2500 किलोमीटर चलने के लिए डीजल वाली गाड़ी 16 किलोमीटर माइलेज के हिसाब से एक सौ छप्पन लीटर यहाँ पे डीजल की खपत कर लेती है। और इस प्रकार एक सौ छप्पन लीटर जो डीजल है वो नब्बे रुपये प्राइस के हिसाब से चौदह हज़ार तिरसठ रुपये का खर्चा वो यहाँ पे हो जाता है। अब हम सीएनजी गाड़ी की बात कर लेते हैं। 20 किलोमीटर माइलेज के साथ 2500 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए सीएनजी वाली गाड़ी 125 किलो सीएनजी की यहाँ पे खपत कर देती है और आपको मार्केट में जो सीएनजी है वो 60 रुपये प्रति किलो के हिसाब से मिल जाती है। तो इस प्रकार सीएनजी वाली गाड़ी के द्वारा एक महीने में यहाँ पे सात हज़ार पाँच सौ रुपये खर्च हो जाता है। यदि हम इन दोनों में डिफरेंस की बात करें तो प्रति माह ईंधन की जो बचत है यहाँ पे सीएनजी वाली गाड़ी आपको छः हज़ार पाँच सौ तिरसठ रुपये की प्रति माह यहाँ पे आपको ईंधन की बचत कर देती है। तो इस प्रकार इसी दर से सीएनजी वाली गाड़ी एक साल में अठहत्तर हज़ार सात सौ पचास रुपये की बचत यहाँ पे आपको हो जाती है। तो साथियों देखिए आपको यहाँ पे कितना ज़्यादा डिफरेंस मिलने वाला है। तो इस प्रकार आप सीएनजी वाली गाड़ी को खरीद के डीजल वाली गाड़ी की बजाय एक साल में अठहत्तर हज़ार रुपये की यहाँ पे आपको बिल्कुल आराम से बचत हो जाती है। तो साथियों ये तो हमने नॉर्मल कैलकुलेशन ली थी कि 100 किलोमीटर यदि आप दोनों गाड़ी के द्वारा सेम दूरी तय करते हैं तो आपको यहाँ पे अठहत्तर हज़ार रुपये की बचत होती है, और यदि आप 100 किलोमीटर से ज़्यादा गाड़ी यदि आप चलाते हो तो आपको यहाँ पे लगभग एक लाख रुपये या फिर इससे ज़्यादा भी बचत आप कर सकते हैं। तो देखिए साथियों किस प्रकार आप Maruti Suzuki Super Carry CNG plus petrol में जो आपको वेरिएंट मिलता है, इस वेरिएंट को खरीद के आप डीजल वाली गाड़ी की बजाय बहुत ज़्यादा यहाँ पे आप बचत कर सकते हैं। और इसी दर से यदि आप काम करते रहे तो लगभग चार पाँच साल में आप चार से पाँच लाख रुपए की बचत यहाँ पे आपको डीजल में हो जाती है। तो साथियों इस प्रकार आप सीएनजी वाली गाड़ी को खरीद सकते हैं। हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, आप हमें लाइक, शेयर और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं।